बर्मुडा ट्राइंगल पिछली पीड़ी के लिए एक पहेली था, अब पहेली नहीं है, वो एक पुराने ज्वालमुखी की जगे है, नीचे कई छोटी चोटियां उठी हुई है, समुद्र में नीचे, इटली के तट के आसपास भी यही होता रहता है तो बर्मुडा ट्राइंगल पिछली पीड़ी के लिए एक पहेली था, अब पहेली नहीं है इन दिनों कोई जहाज बर्मुडा ट्राइंगल में जाकर नहीं डूपता बस वहाँ जहाज चलाना मुश्किल है, एक न्यूज चैनल पर एक डॉक्यूमेंटरी में दिखाया गया था कि बॉस्फोरस से जहाज निकालना कितना मुश्किल है ये समुद्र तुर्की में स्तानबुल के दो हिस्सों के बीच है, इसे बॉस्फोरस कहते है वहाँ से जहाज लेकर जाना मुश्किल है अब वहाँ आठ रेडार स्टेशन है, जो आजकल जहाजों को निकलने में मदद करते हैं पहले कई जहाज किसी न किसी चीज से टकरा कर डूब जाते थे अब आठ रेडार स्टेशन उनका मार्गदर्शन करते हैं क्योंकि वो थोड़ा जटिल रास्ता है वो सडक पर किसी ऐसे मोड की तरह है जहां हर दूसरे दिन दुरगटना होती है लोग तुरंट कह देते हैं कि वहाँ कोई भूत है जो दुरगटनाएं करवाता है ताकि और भूत जमा हो जाएं बैंगलूर मैसू रोड पर एक जगह है किंगेरी हर महीने कम से कम तीन से पांच लोग इस मोड पर मरते थे वो बस एक चड़ाई वाली सडक थी जिस पर एक नुकीला मोड था नीचे एक रेलवे ट्रैक है ऐसा एक घुमाओदार मोड और वो इस तरफ जाता था लोग रोज आकर इस पुलिया में टकरा जाते थे खत्रा दुरगटना छेत्र के बोड थे उन्हें पढ़कर मानों लोग सोचते हों कि उन्हें दुरगटना करनी चाहिए मैं नहीं जानता कि कितने सौ लोग इस मोड पर मारे जा चुके हैं वो मशूर था अपनी मोटर साइकल पर एक घंटे 34 मिनट में मैं सूर से बैंगलोर पहुँचने का मेरा रिकॉर्ड था सडकें ऐसी नहीं थी जैसी आज है एक दिन मैं पूरी स्पीड से आया और मोडनी की कोशिश कि मैं लगभग पुलिया में घुज गया था फिर मैं रुका वापस जाकर गौर से देखा साधारन चीज है ये ऐसी चीज नहीं है जिसे देखना पड़े मगर ये सडक बहुत भरम में डालती है यहां एक उंची चड़ाई लगती है तो आप हमेशा जरूरत से ज़ादा एकसलेटर गुमा देते हैं और जब सडक ऐसे घूमती है सडकों को इस तरह बनाना चाहिए मगर वो थोड़ी इस तरह बनी है वो जबरदस दोखे में डालती है मतलब ये ऐसी चीज़े हैं जो आप आम तोर पर जानते हैं कोई रॉकेट साइंस नहीं है मगर ये सडक कुछ ऐसी है पीछे के पेड, रेलवे ट्रैक जैसे वो नीचे जाती है और जैसा इसका किनारा है ये सब मिलकर आँखों को धोखा देते हैं उस दिन मैं लगभग चला गया था फिर मैं उस सडक पर आधे घंटे उपर नीचे घूमा ये जानने के लिए कि आखिर मैं कंट्रोल से बाहर गया कैसे और फिर मैंने पाया कि वहाँ ये चीज़ें है आज वहाँ हाईवे है और उस मोड को हटा कर सीधा कर दिया गया है अब किंगेरी में कोई नहीं मरता भूद चले गए तो इसी तरह बर्मुडा ट्राइंगल बस जहाजों के लिए एक मुश्किल जगह है क्योंकि वो एक पुराने ज्वालमुखी की जगह है नीचे कई छोटी चोटियां उठी हुई हैं समुद्र में नीचे ये पता करके जहाज चलाना चाहिए इटली के तटके आसपास भी यही होता रहता है कुछ जगहों से जहाज को ले जाना आसान नहीं होता उसके लिए थोड़ी कुशलता चाहिए आजकल ऐसा काफी कम हो गया है कोई बर्मुडा ट्राइंगल में जाकर गायब नहीं होता क्योंकि हर जहाज पर बहुत से गैजेट्स होते हैं जो हर चीज दिखा देते हैं सोनार रीडर्स होते हैं रेडार, रेडियो अल्टिमिटर और कई चीजें होती हैं जो आपको लाखों चीजें दिखाती है तो अब लोग नहीं टकराते जब जहाज के कप्तान जहाजों को ऐसी स्थितियों में सिर्फ अपनी आँखों और इंद्रियों की काबलियत से ले जाते थे तो ऐसी घटनाओं की पूरी संभावना होती थी तो लोग हमेशा कौतुहल ढूंडते हैं ये कोई बुरी चीज नहीं है क्योंकि ये लोग महत्वक आंशी हैं क्योंकि उन्हें कोई तरीका नहीं मिला तो उन्होंने कोई चीज इजाद कर ली कुछ खोजने के बजाए उन्होंने कुछ इजाद कर लिया तो आप कोई चीज इजाद मत कीजे महत्वपून चीज ये है कि आप कुछ खोजिए झाल